Good evening everybody and welcome to Kreatryx YouTube channel. My dear students, we are live on the Lakshya batch for GATE 2022। और आज बेटा हम लोग लेके आए हैं power electronics का एक और दमदार topic, thyristor triggering and firing circuit. तो यहां पे मैं आपको बताऊंगा कि कैसे एक एससीआर को ट्रिगर कर सकते हो, क्या ऐसे सर्किट्स हैं जो एससीआर की triggering में आपकी मदद करते हैं। तो triggering मेथड भी सीखेंगे, triggering Circuits पे भी बात होगी बेटा। ये सारी चीजें होने वाली हैं आज के इस सेशन में। तो इससे पहले हम स्टार्ट करें, जल्दी से दबा के लाइक ठोक देंगे, ज्यादा से ज्यादा बच्चों से शेयर कर देंगे, हर बच्चे को बता देंगे कि अंकित सर लाइव आ चुके हैं, they have to join me live and they have to learn power electronics with me. चलिए शुरू करते हैं इसी बात पे बच्चों। Let me start by first introducing myself. My name is Ankit Goyal. I got AIR 1 twice in GATE. In 2014 and 2018, I was awarded President of India Gold Medal in the year 2013 when I graduated from IIT Indore. Till date, I have trained more than 1 lakh students in the online and the offline classes, and I am currently working as a director at Unacademy for GATE department. हम मेरे बारे में ये सारी बातें बहुत से बच्चे जानते हैं, लेकिन बच्चों क्या सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है वो है इस चैनल का मिशन, इस चैनल का विजन और जो रेवोल्यूशन आपने और हमने साथ मिलकर खड़ा किया in the field of GATE and ESE। और वो रेवोल्यूशन की वजह से आज की टाइम में हजारों लाखों बच्चे जिन तक क्वालिटी एजुकेशन नहीं पहुंच पाता था वो भी अपने सपने पूरे करने की हिम्मत दिखा रहे हैं, because we are standing with them. लेकिन ये ध्यान रखना बेटा, हमारा सपोर्ट आपको सिर्फ यूट्यूब के माध्यम से नहीं मिलता है, that is also available on the Unacademy free platform. तो अगर आप अनअकैडमी ऐप डाउनलोड करते हो तो वहां पे भी हमारे बहुत सारे फ्री इनिशिएटिव्स का हिस्सा बन सकते हो by unlocking them. Other than that आप चाहो तो आ सकते हो बच्चों प्लस पे, जहां मिलेंगे इंडिया के सभी टॉप एजुकेटर्स के लाइव क्लास, कॉम्प्रिहेंसिव के साथ साथ क्रैश कोर्स, और ना सिर्फ इतना, आपको मिलेगा daily assignment, weekly test, test series, question bank, doubt clearing, और एक ही सब्सक्रिप्शन के अंदर gate, ESE, psu, state ae सब तरह के बैचेस की तैयारी कराई जाएगी। और आप अगर इससे भी आगे जाना चाहो then go with iconic, वहां ये सब के साथ पर्सनल कोच मिलेगा जो खुद टॉपर होगा, वो बनवाएगा स्टडी प्लानर, टीचर्स आपके साथ सेशन कंडक्ट करके आपको गाइड करेंगे in study booster session, test का मिलेगा सेपरेट एनालिसिस, स्टडी मटेरियल, और बच्चों एक डेडिकेटेड टीम आपको मिलेगी जो आपकी सारी क्वेरीज आंसर करती है। तो अगर यहां पे आपने कोड लगा डाला अंकित ESE तो लाइफ झिंगा लाला, क्योंकि मेरे साथ पर्सनली कनेक्ट हो जाओगे और मैं आपको हर कदम पे गाइड करूंगा, रेगुलरली आपके कांटेक्ट में रहने वाला हूं, और इस कोड के साथ जुड़े और बहुत से बेनिफिट्स आपको मिलने वाले हैं।
और बेटा ये लेटेस्ट बैच है जो हमारा स्टार्ट हुआ है, इसके बाद जितने भी बैचेस आएंगे they will be having a shorter duration than this batch. वहां पे कोर्स थोड़ा सा फास्ट चलेगा, लेकिन अगर आपको जीरो से हीरो लेवल जाना है तो this is the last opportunity that you should join. और मैं आपको बता दूं बच्चों, जुलाई में 14 ऑफ जुलाई से लेके 31 ऑफ अगस्त तक मेरा मशीन्स आने वाला है अनअकैडमी प्लस प्लेटफॉर्म पे, which is going to be 170 hours long, 170 घंटे का सब्जेक्ट है जिसमें क्विजेज हैं, असाइनमेंट्स हैं और मेगा क्विज भी है, डाउट क्लियरिंग है और कंप्लीट सिलेबस कवर कराया जाएगा। इसीलिए ज्वाइन इमीडिएटली। और 20 तारीख ये डेट दिमाग में रखेंगे, इस दिन 11 बजे होगा अनअकैडमी कॉम्बैट बच्चों। तो कॉम्बैट में एनरोल कर लेना अनअकैडमी ऐप पे यूजिंग the code Ankit ESE, ताकि मुझे पता लग जाए मेरे बच्चों ने कैसा परफॉर्म किया। और अच्छा करोगे तो even you can win 100% scholarship. और बेटा डिजिटल नोट्स आ रहे हैं अनअकैडमी प्लेटफॉर्म पे प्लस यूजर्स के लिए। बेटा यहां पे आपको डिजिटल नोट्स के अंदर कॉम्प्रिहेंसिव नोट्स मिलेंगे हर सब्जेक्ट के, जिनको अगर लेक्चर के बाद रेफर करते हो तो बहुत ही अच्छे लेवल पे आपकी नॉलेज आएगी। लेकिन साथ ही साथ बेटा प्राइस हाइक होने वाला है, इसीलिए अभी से ज्वाइन कर लें ताकि बाद में ज्यादा पेमेंट ना करना पड़े। अभी ज्वाइन करोगे अगर अंकित ESE से तो 1 year fees is 27,225, 18 months 34,650, 2 year 39,600। मैं सजेस्ट करूंगा 2 इयर्स के लिए जाना, पर मंथ फीस मिनिमम है, इसको इंस्टॉलमेंट में पे कर सकते हो, या फिर बच्चों, या फिर आप चाहो तो अनअकैडमी से एजुकेशन लोन की फैसिलिटी भी ले सकते हो। आइकॉनिक के लिए अगर जाओगे तो 1 year fees will be 45,225, 2 year 66,600। Again बेटा गो विद 2 इयर्स। चलो इसी बात पे कर लेते हैं शुरुआत, ठीक है। शुरुआत जो है ना दिन की क्लास की बहुत एनर्जी से होनी चाहिए, उसके बाद तो कॉन्सेप्ट तो हौले हौले चलते रहेंगे, बट एक बार जो है ना ग्रीटिंग, एक बार ग्रीटिंग बड़ा तगड़ा होना चाहिए यार, एकदम शुरुआत जानदार, एकदम पूरे जोश से गुड इवनिंग एवरीबॉडी, ऐसा जोश रहना चाहिए यार। आप लोग भी जोश बना के रखा करो, एनर्जी बना के रखा करो, क्या सुस्ती दिखाते हो। शाम का टाइम है, इससे अच्छा टाइम क्या होगा ऐसे सब्जेक्ट को पढ़ने का, which is the core subject of electrical engineering। इससे बेटर टाइम नहीं हो सकता बेटा। और ज्यादातर बच्चे इसी में एमटेक भी करते हैं। अच्छा, और एक चीज मैं बताऊं, इस हफ्ते ना मैं आपके लिए एक और नया इनिशिएटिव लेके आ रहा हूं। आपको मैं अपने एक टीचर से मिलवाने वाला हूं इस हफ्ते, और वो आपको बताएंगे हायर स्टडीज का स्कोप क्या है एक्चुअली और क्यों बच्चों को हायर स्टडीज के लिए जाना चाहिए। तो इस रिगार्डिंग मैं आपके लिए एक इंटरव्यू कंडक्ट करने वाला हूं लाइव, और आप लोग जानोगे हायर स्टडीज के बारे में थ्रू gate, ठीक है। तो बहुत सारी चीजें पता चलेंगी आगे, क्या चीज इंडस्ट्री की डिमांड है, क्या होना चाहिए क्या नहीं होना चाहिए, ये सब चीज के लिए मैं इस बार एक सेशन लेके आ रहा हूं इस सैटरडे को। चलो शुरू करते हैं, और उम्मीद करता हूं जो कल से सीरीज स्टार्ट की आपको पसंद आई होगी। आज आपके लिए एक और इंटरेस्टिंग वीडियो आएगा उस सीरीज का रात को 11 बजे, देखना जरूर। चलो अब बेटा SCR triggering की बात करते हैं, ठीक है, SCR triggering की बात करते हैं। SCR triggering क्या होता है? SCR triggering का मतलब है SCR को कैसे ऑन किया जा सकता है, SCR को किस माध्यम से ऑन करोगे, ये कैसे मेक श्योर करोगे कि SCR से करंट फ्लो करने लगे फ्रॉम एनोड टू कैथोड, ये चीजें कैसे आप मेक श्योर करने वाले हो, that is termed as the SCR triggering. बात समझ में आ रही है? तो अब हम अलग अलग तरीके के मेथड्स देखेंगे जिनसे कि एक SCR को ट्रिगर किया जाता है और हर चीज एकदम डिटेल में इन डेप्थ समझने वाले हैं। चलो शुरू करते हैं। तो first one is your forward voltage triggering. अब ये मेथड आप ऑलरेडी पढ़ चुके हो बेटा। यहां पे क्या होता है कि gate टर्मिनल पे ना कोई वोल्टेज ना कोई करंट अप्लाई किया जाता है। यहां पे हम एनोड और कैथोड के बीच में लगी हुई वोल्टेज को लगातार इंक्रीज करते जाते हैं, लगातार बढ़ाते जाते हैं। तो एक समय ऐसा आता है जिस वोल्टेज पे, कल मैंने बताया था ना जैसे अर्ली इफेक्ट के अंदर जिस वोल्टेज पे कंप्लीट डिप्लीशन आ जाता है और वहां पे आपका SCR turn on हो जाता है, जिसे हम क्या बोलते हैं, फॉरवर्ड ब्रेक ओवर वोल्टेज। तो यहां पे क्या होता है, जब हम रिवर्स बायसिंग बढ़ाते जाते हैं जंक्शन J2 पे, देखो मैं लिखता भी हूं साथ साथ ताकि आप लोग याद रख पाओ, ये J1, ये J2, ये J3। आपको पता है फॉरवर्ड ब्लॉकिंग मोड के अंदर J2 reverse bias रहता है। तो जब आप VA के एनोड कैथोड के बीच की वोल्टेज बढ़ाते हो तो J2 की रिवर्स बायसिंग बढ़ती जाती है। तो J2 की रिवर्स बायसिंग बढ़ते बढ़ते एक समय पे ऐसा आता है जब आपका पूरा रीजन डिप्लीट हो जाता है। मैंने बताया था ना ट्रांजिस्टर की एनालॉजी में कि पूरा बेस अगर डिप्लीट हो जाए then in that case it turns on. तो यहां पे हम लोग क्या कहते हैं, as forward voltage across SCR is increased, across SCR is increased in forward blocking mode, across SCR is increased in forward blocking mode, the reverse bias across junction J2, reverse bias across junction J2 increases which leads to increase in depletion width. यही तो मैंने आपको लास्ट लेक्चर में अर्ली इफेक्ट बताया था, इंक्रीज इन डिप्लीशन विड्थ, है ना। This was what we called as the early effect, जो मैंने बताया था। अर्ली एक साइंटिस्ट थे। अब क्या होता है बेटा, एक समय के बाद जैसे ट्रांजिस्टर में देखा जाए तो ट्रांजिस्टर का पूरा बेस रीजन डिप्लीट हो जाता है और वहां पे जाकर के आपकी डिवाइस टर्न ऑन हो जाती है। तो above a certain voltage, above a certain voltage, the entire base region, the entire base region of internal transistor, the entire base region of internal transistor becomes depleted and the SCR turns on. ठीक है, तो बेटा ये एक टर्न ऑन का मेथड है। Such voltage is called forward breakover voltage. Such voltage is called forward breakover voltage. लेकिन ना ये मेथड प्रैक्टिकली यूज नहीं करते, क्योंकि पूरे रीजन को डिप्लीट करना is not such a great idea. ठीक है, पूरे रीजन को डिप्लीट करना it's not such a great idea, इसीलिए ये वाला मेथड जो है this is undesirable. इससे डिवाइस को हार्म होता है, डिवाइस को नुकसान पहुंचता है, इसीलिए it is not practically used, it is not practically used. ठीक है, ये बात क्लियर हो गई। इलेक्ट्रिक्स बेटा, अगर आप मेरा क्रैश कोर्स देखोगे power electronics का, तो उसके अंदर तो सारी चीजें प्रेजेंट ही हैं ऑलरेडी। अगर आप देखोगे ना, तो अगर आपको ये देखना है कि बातें क्या क्या याद रखनी है, तो आप क्रैश कोर्स को रेफर करो ना रिवीजन के लिए। उम्मीद क्रैश कोर्स इस चैनल पे प्रेजेंट है, मल्टीपल psu के लिए क्रैश कोर्स आ गया, एंड गेम आ गया, उसके भी नोट्स शेयर कर दिए। तो शॉर्ट नोट्स तो मैंने आपको दे ही रखे हैं ऑलरेडी, हर सब्जेक्ट के शॉर्ट नोट्स ऑलरेडी बच्चों आपके पास हैं, है ना। चलो अब आते हैं gate triggering पे। This is the most commonly used method of triggering.
Most commonly used. ठीक है, अब यहां पे क्या होता है, यहां पे बच्चों देखो, जैसे हम लोग स्विच क्लोज करते हैं तो हम लोग gate और कैथोड वाले रीजन पे एक एक्सटर्नल बायसिंग लगा देते हैं। एक्सटर्नल बायसिंग लगने से क्या होता है, मैंने आपको बताया था gate में से चार्जेस आते हैं, जिस कारण से कैथोड से चार्जेस जाते हैं। अब कैथोड के कुछ चार्जेस gate में रिकम्बाइन हो जाते हैं, बाकी के कहां पहुंच जाते हैं, एनोड तक पहुंच जाते हैं। इस तरह से कैथोड और एनोड के बीच चार्जेस का लेन देन स्टार्ट हो जाता है। याद है ना पूरा gate टर्मिनल से कैसे स्टार्ट होती है डिवाइस, पूरा मैंने आपको समझाया था बहुत डिटेल में लास्ट टू लास्ट लेक्चर में। I think lecture number अभी कौन सा चल रहा है, 12 है ये, तो 12 है तो 10 के अंदर समझाया होगा। तो यहां पे हम क्या कहते हैं, a voltage source is connected between, a voltage source is connected between gate and cathode, between gate and cathode, which forward biases, which forward biases। मैं इसमें देखो डिटेल में नहीं लिखवाऊंगा ज्यादा क्योंकि ये एक्सप्लेन कर चुका हूं पहले ही। Which forward biases junction J3 and establishes flow of charges, flow of charges between anode and cathode, between anode and cathode। ठीक है, एनोड कैथोड के बीच में चार्जेस का फ्लो एस्टैब्लिश कर दिया जाता है। ये बात समझ में आ गया? ये बात समझ में आई भाई? हितेश बेटा आपकी बात एकदम सही है कि सर लेक्चर सीरीज मत रोकना, बहुत से बच्चे रिकॉर्डेड देखते हैं। तो मुझे ये समझ नहीं आता, जो बच्चे रिकॉर्डेड देखते हैं वो फर्स्ट लेक्चर में लाइव आ जाते हैं और ग्रेजुअली ग्रेजुअली वो काउंट 1/3 1/4 रह जाता है। ऐसा कौन सा काम आ जाता है जो फर्स्ट डे नहीं होता और आगे चल के काम आ जाता है? ऐसा कौन सा काम है? नहीं बेटा, J3 को फॉरवर्ड बायस करता है ये। देखो ये वाला PN junction है ना gate और कैथोड के बीच, तो आप एक बार दोबारा से देखना रोल ऑफ gate करंट, उसके अंदर मैंने समझाया है रितेश। अब बेटा यहां पे हम क्या जानते हैं, एक बात हम ये भी जानते हैं, once gate current Once gate current reaches above latching current, once gate current reaches above latching current, then we can remove gate pulse। ठीक है, तो बेटा इसीलिए यहां पे ना कंटिन्यूअस gate triggering नहीं कराई जाती। कंटिन्यूअस gate triggering क्यों नहीं कराई जाती? क्योंकि अगर gate करंट का काम खत्म हो गया, हमारे को जरूरत नहीं है, तो आप अगर gate करंट को फिर भी लगाए रखोगे, ये बैटरी को फिर भी लगा के रखोगे, then it will lead to power dissipation. इस सर्किट के अंदर आएगा पावर डिसिपेशन। तो हम क्या बोल देते हैं यहां पे बच्चों, continuous gate triggering, continuous gate triggering is not required, is not required। ठीक है, तो इसके बदले हम क्या करते हैं, इसके बदले हम क्या करते हैं, इसके बदले हम यहां पे प्रोवाइड करते हैं क्या, pulse gate triggering, pulse gate triggering. हाँ, एनोड करंट होगा, gate करंट नहीं, once anode current. Thank you बेटा शुभम, मैंने बताया तो था J2 forward bias होता है भाई, फॉरवर्ड कंडक्शन के अंदर J2 forward bias होता है, ट्रांजिस्टर सैचुरेशन में होते हैं, इंटरनल ट्रांजिस्टर दोनों सैचुरेशन में होते हैं, तो सैचुरेशन रीजन के अंदर ट्रांजिस्टर का चाहे बेस एमिटर जंक्शन है या कलेक्टर बेस जंक्शन है, दोनों ही फॉरवर्ड होते हैं। तो हमें क्या करना था, ट्रांजिस्टर इनिशियली एक्टिव रीजन में रहता है, उसे सैचुरेशन में लेके जाना है। एक्टिव रीजन में क्या होता है, एक जंक्शन फॉरवर्ड और दूसरा रिवर्स। लेकिन जब SCR on होता है तब उसके अंदर बने दोनों ट्रांजिस्टर सैचुरेशन में जाते हैं, यानी कि दोनों जंक्शन फॉरवर्ड। ठीक है, अब देखो बेटा, हम यहां पे बात करते हैं पल्स gate triggering की। अब पल्स gate triggering में क्या होता है, यहां पे we apply a gate pulse, we apply A gate pulse for a duration more than minimum pulse width required, more than minimum pulse width required। ठीक है, मिनिमम पल्स विड्थ रिक्वायर्ड मैंने निकालना सिखाया था लैचिंग करंट से। क्यों भाई, मैंने बताया था ना लैचिंग करंट से कैसे मिनिमम पल्स विड्थ निकाली जाती है। तो देखो यहां पे क्या करते हैं ना बच्चों, इस टाइप से हम पल्स प्रोवाइड करते हैं। पल्स प्रोवाइड की, फिर जीरो रखा, फिर फिर से प्रोवाइड की, इस टाइप से। तो ये हो जाता है gate करंट वर्सेस टाइम। तो ये है पल्स विड्थ और ये है टोटल टाइम पीरियड। अब आप कहोगे सर टोटल पीरियड का यहां पे क्या मतलब? देखो ये ध्यान रखना, power electronics के अंदर हर स्विच का ऑपरेशन पीरियोडिक होता है, यानी after some time graph repeat होना चाहिए, after some time switch off होने के कुछ समय बाद वापस ऑन होना जरूरी है। इसीलिए हर ग्राफ पीरियोडिक दिखेगा and the time period is represented as capital T। तो यहां पे ना बेटा ऐसे बता देते हैं, ड्यूटी साइकिल। ड्यूटी साइकिल का मतलब होता है on time by total time. ये टर्म याद रखना, बहुत काम आएगी power electronics में आगे तक। Welcome Shyam ji. और दूसरा टर्म होता है बेटा जो काम आता है, mark to space ratio. Mark to space ratio ये होता है T on by T minus T on। ठीक है, यानी T on by T off। अगर ये मार्क है यानी यहां पे सिग्नल प्रस्तुत है तो ये खाली स्थान है, इसे बोलोगे स्पेस। तो mark to space ratio T on by T minus T on, ये क्लियर हुआ। अब लेकिन बेटा हम लोग देखो क्या करते हैं ना, जो gate पे हम सर्किट लगाते हैं वो हम डायरेक्टली ना लगा के एक ट्रांसफॉर्मर की मदद से लगाते हैं। सर ऐसा क्यों?
ट्रांसफॉर्मर की मदद से क्यों लगा रहे हो सर? बेटा ट्रांसफॉर्मर की मदद से इसलिए लगाते हैं ताकि जो gate का सर्किट है, gate करंट जो होता है ना वो मिली एम्पियर्स में होता है, समझना। और एससीआर का जो एनोड और कैथोड के बीच का करंट होता है बेटा वो एम्पियर से किलो एम्पियर होता है। तो मैं ये बिल्कुल भी नहीं चाहता कि एससीआर का जो एनोड करंट है ये एम्पियर से लेके किलो एम्पियर तक होता है। It should not affect the gate current which is from milli ampere to ampere. तो एक तरह से ये समझो जो gate का सर्किट है that is a low power circuit, वो बहुत कम पावर पे ऑपरेट करता है। एनोड कैथोड के बीच का सर्किट जो है that is a very high power circuit. तो मैं ये लो पावर और हाई पावर वालों को आपस में दूर दूर रखना चाहता हूं, वरना ये हाई पावर वाला करंट इस लो पावर वाले को डैमेज कर सकता है। तो ये आइसोलेशन के लिए यहां पे पल्स ट्रांसफॉर्मर लगाया जाता है और इसका टर्न्स रेशियो होता है बेटा 1:1। पल्स ट्रांसफॉर्मर का मतलब है ये पल्सेस को ट्रांसफॉर्म करेगा। मुझे ना एम्पलीट्यूड बढ़ाने की जरूरत है ना कम करने की, बस मुझे क्या चाहिए कि दोनों सर्किट आपस में डायरेक्टली कनेक्टेड ना रहें। तो it is used for isolation. किस लिए यूज हो रहा है? आइसोलेशन के लिए। अब बेटा अगर आपने ट्रांसफॉर्मर थोड़ा भी पढ़ा है तो आपको यह पता होगा कि size of transformer is inversely proportional to the frequency. ठीक है, तो हम क्या कहते हैं, pulse transformer is used to provide isolation between low power gate circuit and high power anode circuit. उन दोनों के बीच में ये आइसोलेशन प्रोवाइड करने के काम में आता है। ठीक है, अब हम क्या कहते हैं, we can reduce the size of pulse transformer required, size of pulse transformer required by using high frequency pulse triggering, by using high Pulse triggering. अब सर ये क्या होता है? देखो यहां पे क्या करते हैं, जो gate में पल्स लगाई जाएगी, जो gate के अंदर बेटा पल्स लगाई जाएगी वो डायरेक्टली ना लगा के वो बहुत पतली पतली लगाई जाती है। देखो इस टाइप से, इस टाइप से ना पतले पतले हिस्सों में इसे काट देंगे, समझ रहे हो? अब आप समझ तो गए होगे बेटा करना क्या है। इस टाइप से पतले पतले पार्ट्स में इसको डिवाइड करना है, है ना। तो मैं आगे ऐसे डॉट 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 बना देता हूं, ठीक है। अब समझ जाओ, इस तरह से पल्स को जो है ना हम लोग छोटे छोटे पार्ट में काट देते हैं, तो ये gate करंट वर्सेस टाइम का ग्राफ बन जाता है। तो यहां पे हाई फ्रीक्वेंसी पल्स, देखो ये बहुत कॉमन क्वेश्चन है, ठीक है। ये वाला जो पॉइंट है ना, ये काफी एग्जाम में अक्सर पूछा जाता है कि हाई फ्रीक्वेंसी पल्स triggering का यूज क्यों करते हैं। तो हाई फ्रीक्वेंसी पल्स triggering का यूज इसलिए किया जाता है so that we can reduce the size of pulse transformer. तो जो आप टोटल पल्स टी ऑन की लगा रहे थे ना, आपने उसे मल्टीपल पार्ट्स में डिवाइड कर दिया मेरे भाई। आपने एक साथ पूरा टी ऑन तक लगातार लगा के नहीं रखा, आपने छोटे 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 पल्सेस में उसको डिवाइड कर दिया है। बिल्कुल क्वाजी स्क्वायर वेव मिलेगा डीसी विद अ स्विच, समझ गए ना। चलो बहुत ही बढ़िया, आगे बढ़ते हैं। तो देखो ये वाला डिजायरेबल मेथड होता है, तो ये ध्यान रखना है जितने भी पॉइंट्स मैंने आपको बताए हैं gate triggering के अंदर कि gate triggering कभी भी कंटिन्यूअस नहीं करते, पल्स वाली करते हैं। पल्स के अंदर भी हाई फ्रीक्वेंसी पल्स करते हैं to reduce the size of pulse transformer, ठीक है। रीजंस क्लियर होने चाहिए। अब आते हैं बेटा dV by dt triggering पे। अब देखो क्या होता है मेरे बच्चों, जो फॉरवर्ड ब्लॉकिंग मोड है उसके अंदर J2 तो रिवर्स बायस है आपका, करेक्ट जी सर, J2 तो रिवर्स बायस है। देखो ये J3 बन गया, ये बन गया J2 और ये बन गया J1, ठीक है ना। देखो ये J1, ये J2 और बच्चों ये J3। अब यहाँ पे ये एनोड मान लो मैंने पॉजिटिव रखा हुआ है और ये कैथोड ये मैंने नेगेटिव रखा हुआ है। अब ये हमारा gate टर्मिनल हमने ओपन रखा है बेटा, यहां पे मैंने कुछ नहीं लगाया। तो ये किस मोड में आ गया? ये आ गया फॉरवर्ड ब्लॉकिंग मोड के अंदर, फॉरवर्ड ब्लॉकिंग मोड। इलेक्ट्रिक्स बेटा ये हम जो वेवफॉर्म दे रहे हैं ये SCR को ऑन करने के लिए दे रहे हैं, ये लोड को थोड़ी ना प्रोवाइड कर रहे हैं जो हार्मोनिक से फर्क पड़ेगा। हार्मोनिक्स नुकसानदायक कब होते हैं? जब हार्मोनिक हमारे लोड तक पहुंचे, जब हमारी ट्यूब लाइट में, हमारी मोटर में, इन सब में हार्मोनिक पहुंचेंगे, then it will harm the device. लेकिन जब हम SCR के gate को दे रहे हैं, SCR को ऑन करने के लिए पल्स दे रहे हैं, तो हार्मोनिक्स का क्या फर्क पड़ेगा उस पल्स में। अब देखो मेरे बच्चों, ध्यान से समझो, क्वेश्चन थोड़े से कम और सुनना थोड़ा सा ज्यादा है। ये एन साइड है, देखो यहाँ पे डिप्लीशन लेयर बनती है ना, मैं डिप्लीशन लेयर आपको बना के दिखा रहा हूं भाई, सीधा हो जाए, ठीक है। तो यहां बेटा आपके पास पॉजिटिव आयंस आ जाएंगे एन साइड पे, ऐसा ही होगा ना, और यहां पे नेगेटिव आयंस। अब बेटा ये जो पॉजिटिव और नेगेटिव आयंस हैं ये थोड़े से डिस्टेंस पे रखे हुए हैं, ये पॉजिटिव और नेगेटिव आयंस थोड़े से डिस्टेंस पे रखे हुए हैं। तो this positive and negative ion combination acts like a capacitor. ये किसकी तरह काम करता है? एक कैपेसिटर की तरह काम करता है। और जब कोई पीएन जंक्शन रिवर्स बायस होता है तो उसकी कैपेसिटेंस कहलाती है जंक्शन कैपेसिटेंस। तो हम क्या बोल रहे हैं कि depletion layer across reverse biased junction J2, reverse biased junction J2 contains positive and negative ions, positive and negative Ions and hence acts as a capacitor, acts as a capacitor. अब ये कैपेसिटर कहलाता है, such capacitance is called junction capacitance। ठीक है, ये नाम याद रखना यार। वैसे तो जब कभी आप लोग अगर मेरा एनालॉग का कोर्स देखे होगे उसमें मैंने जंक्शन कैपेसिटेंस पूर्ण रूप से एक्सप्लेन किया होगा कि डायोड की रिवर्स बायस की कैपेसिटेंस होती है जंक्शन कैपेसिटेंस। ठीक है, ये हो गई जी, इसको लिखते हैं CJ। तो बेसिकली ये जो डिवाइस है बेटा, it will just act like a capacitor due to positive and negative charges separated by a distance. ठीक है, जब पॉजिटिव और नेगेटिव चार्जेस को थोड़े थोड़े डिस्टेंस पे रख दिया जाए तो it is the definition of a capacitor. तो हम यहां पे बेटा पूरे SCR को एक कैपेसिटर की तरह शो कर सकते हैं। ठीक है ना, एनोड, कैथोड, CJ। अब मैं क्या कहता हूं कि इस कैपेसिटर के अंदर charging current IC, charging current IC is CJ dVAK by dt, ये होगा। तो कैपेसिटर में एक करंट फ्लो करता है which is called as the charging current. अब बेटा चार्जिंग करंट आ जाने से अगर ये चार्जिंग करंट लैचिंग करंट के ऊपर हुआ, मान लो if this charging current exceeds, if this charging current exceeds the latching current, in such a case the device will turn on. हम क्या बोलेंगे, if charging current exceeds latching current, exceeds latching current, तो SCR will turn on. अब ये कैसे एक्सीड करेगा लैचिंग करंट से? जब dV by dt high होगा, जब dV by dt high होगा। इसीलिए बेटा यहां पे आपके पास कंट्रोल नहीं है। मान लो जो वोल्टेज आपने एनोड कैथोड के बीच में लगाई है वो बहुत तेजी से बदल रही है। The voltage between anode and cathode is changing rapidly, then the SCR will turn on without even needing the gate current. So this sort of triggering is also undesirable. Sir undesirable क्यों है? क्योंकि बेटा इस पे हमारा कंट्रोल नहीं है। हम कभी ये नहीं चाहते SCR अपनी मर्जी से, SCR अपनी मर्जी से ऑन हो जाए। हम चाहते हैं जब हम चाहेंगे तब ऑन होगा और जब हम चाहेंगे तब ऑन नहीं होगा। ये मत कहना जब हम चाहेंगे तब ऑफ होगा। ऑफ अपनी मर्जी से ही होता है, बताया था ना। ऑन हमारी मर्जी से, ऑफ अपनी मर्जी से होता है। लेकिन हम लोग ये कभी नहीं चाहते कि अपनी मर्जी का मालिक बनके ऑन हो जाए, तो dV by dt triggering is undesirable. कई बार क्वेश्चन बेटा ये भी पूछा जा सकता है कि high dV by dt undesirable क्यों होता है। तो ये मत बोलना कि high dV by dt undesirable इसलिए कि SCR damage हो जाएगा। नहीं, SCR damage नहीं होता, लेकिन SCR undesired वे में ऑन हो जाता है, डैमेज का कोई खतरा नहीं है। ठीक, अगला होता है बेटा थर्मल triggering. अब देखो gate करंट में आपने क्या किया था, gate करंट में आप लोगों ने gate के थ्रू चार्जेस अंदर भेजे थे, चार्जेस अंदर भेजे थे, लेकिन यही चार्जेस आप चाहते तो टेम्परेचर से, यही चाहते अगर आप तो टेम्परेचर से भी जनरेट कर सकते थे, क्योंकि जब जब आप टेम्परेचर रेज करते हो तो एटम से इलेक्ट्रॉन बाहर आ जाता है। एटम से अगर बेटा इलेक्ट्रॉन बाहर आ जाता है, in such a case you are generating charges with the help of temperature, that is called as thermal triggering. तो हम क्या बोलते हैं, if we raise the temperature, if we raise the temperature near gate region और जंक्शन J2, अगर आप ये बोलो कि जंक्शन J2 जो कि रिवर्स बायस है, आपने उसका टेम्परेचर बढ़ाया, then we can extract, electron out of atoms और आयंस। आप आयन में से इलेक्ट्रॉन निकाल लोगे भाई, ठीक है। अब बेटा if we generate Charges by means of high temperature, by means of high temperature, तब क्या होगा, ये जो चार्जेस जनरेट करोगे, now they can act as gate current, they can act as gate current, समझ रहे हो, they can act as gate current. और दूसरी बात बेटा, साथ ही साथ gate करंट की तरह तो एक्ट करेंगे ही, also depletion layer, depletion layer, भाई डिप्लीशन लेयर में आपने चार्जेस पैदा कर दिए। डिप्लीशन लेयर वो होती है जिसमें चार्जेस ना हो, तो डिप्लीशन लेयर में चार्जेस पैदा करने का मतलब है डिप्लीशन लेयर को कम करना, ठीक है, डिप्लीशन लेयर को कम करना। Therefore device can now turn on, device can now turn on at lower forward voltage. तो जो काम gate करंट करता वही काम टेम्परेचर ने कर दिया, डिप्लीशन लेयर को घटा दिया, जिससे कि आप कम वोल्टेज पे भी अब डिवाइस को ऑन कर सकते हैं। आपने gate करंट में भी तो यही किया था, gate करंट जैसे जैसे आप बढ़ाते जा रहे थे आपका triggering कम वोल्टेज पे आ रहा था, आपका triggering कम वोल्टेज पे आ रहा था। तो यहां पे बेटा, यहां पे जब आप टेम्परेचर बढ़ा रहे हो, again you can trigger the diode at a lesser voltage, at a lesser voltage. लेकिन बेटा ये वाला मेथड भी अनडिजायरेबल है क्योंकि high temperature can actually damage the device. तो this method is also undesirable, ठीक है, this method is also undesirable as high temperature can damage the device. ठीक है भाई, तो ध्यान रखना डिजायरेबल कौन से हैं। अभी तक डिजायरेबल सिर्फ एक निकला है, that is your gate triggering. चलो अब सयन जी का कहना है कि सर जीटीओ का टर्न ऑफ बता देना। बेटा अभी एससीआर चल रहा है, एससीआर खत्म होने से पहले तो ऐसा नहीं है कि मैं रैंडमली बीच में से तुम्हें जीटीओ का टर्न ऑफ समझाने लग जाऊं। ऑब्वियसली चीजें लॉजिकल सीक्वेंस में आएंगी। अब आप रैंडमली कोई भी टॉपिक ले आओ, आप कहो सर ऐसा करो मशीन के हार्मोनिक्स समझा दो, तो ऐसा क्या बीच में लेक्चर बंद करके क्या वो टॉपिक उठा लेंगे? नहीं हो सकता ना, चीजें सीक्वेंस में चलेंगी, समझा करो। यहां पे बेटा देखो, मैं हर बच्चे की डिमांड पूरी नहीं कर सकता। Whenever a class is running, चाहे ऑनलाइन हो चाहे ऑफलाइन हो, it is a community, it is not one to one.
आप लोगों ने होम ट्यूटर नहीं लगा रखा कि जिस बारे में आप बात करोगे, जिस टॉपिक को आप पढ़ना चाहोगे वो आपको पढ़ा दिया जाएगा। क्लास के अंदर सभी बच्चों को देखा जाता है, सभी बच्चों की रिक्वायरमेंट को कंसीडर किया जाता है, इसीलिए सभी के हिसाब से चलना पड़ेगा। अगर हर बच्चा चाहे मुझे ये जानना है, मुझे वो जानना है और मुझको तो कुछ अलग ही जानना है, तो सारी चीजें एक साथ नहीं हो सकती, समझिए बात को, ठीक है। थोड़ा सा बेटा इस चीज के लिए आप लोगों को अंडरस्टैंडिंग बनानी पड़ेगी, एक चीज के लिए थैंकफुल रहना पड़ेगा that you are getting everything, each and everything, such a great content for free. तो at least try and behave as a community, है ना। अब बेटा सब कुछ फ्री होते होते भी अगर आप लोग सेल्फिश हो जाओगे कि मुझे तो ये चाहिए सर ये पढ़ा दें, दूसरा कहेगा मुझे तो ये चाहिए सर ये पढ़ा दो, तो बेटा कैसे चल पाएंगी चीजें, है ना। ऐसे नहीं चलती है ना चीजें बच्चे। तो आप लोगों को एज अ कम्युनिटी बिहेव करना है, स्टूडेंट कम्युनिटी। जो भी चीज बच्चों की तरफ से डिमांड में आती है, जहां पे ज्यादा बच्चे होते हैं, we never deny it, लेकिन हर बच्चे की मांग पूरी नहीं हो सकती बेटा। चलो अब अगले पे आते हैं, लाइट triggering. जैसा बेटा हमने बोला कि टेम्परेचर रेज करने से हम लोग एटम या आयन से इलेक्ट्रॉन निकाल सकते हैं, बट सेम इफेक्ट तो फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट भी कर सकता है भाई। अगर हम लोग लाइट अगर देंगे तो light is in the form of photons, light is in the form of photons. तो बेटा जब फोटोन की फॉर्म में लाइट गिरती है कहीं पे, तो वहां पे भी चार्जेस जनरेट होते हैं, and again these charges can work like gate current for triggering of a device. तो हम यहां पे क्या बोल रहे हैं, लाइट is incident या light of suitable frequency. Suitable frequency क्यों बोला सर? बेटा आप जानते होंगे कि फोटोन की एनर्जी होती है h nu. अगर वो एनर्जी इस काबिल नहीं हुई या इनफ नहीं हुई कि इलेक्ट्रॉन बाहर आ पाए, ठीक है, इलेक्ट्रॉन बाहर आ पाए, अगर वो एनर्जी सफिशिएंट नहीं हुई तो ऑब्वियसली इलेक्ट्रॉन बाहर नहीं आ पाएगा। तो हम ये चाहते हैं जो h nu की वैल्यू है वो कम से कम इतना हो कि इलेक्ट्रॉन को बाहर निकालने में समर्थ हो, सक्षम हो। तो समझना, light of suitable frequency is incident on junction J2, ठीक है। If energy of photon is greater than energy required to emit an electron, energy required to emit an electron, then electron is emitted Is emitted from atom. Electron emit हो जाएगा भाई, इलेक्ट्रॉन आपका एमिट हो जाएगा एटम से। तो बेटा यहां से क्या हुआ, the charge carrier generated, the charge carrier generated can act like gate current, can act like gate current and help in triggering of device, triggering of SCR। अब ये वाला जो मेथड है ना, ऐसा थोड़ी है कि बल्ब जलाया और लाइट गिर गई, तो ये ऑटोमेटिकली नहीं आती लाइट। ये लाइट तब है बेटा जब हम दे रहे हैं, हम एक पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसी की लाइट, ठीक है, हम एक पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसी की लाइट इंसिडेंट कर रहे हैं, तब जाकर के ये चार्ज कैरियर जनरेट हो रहे हैं। ऐसा नहीं है कि रोशनी में रख दिया एससीआर और वो चालू हो गया, ऐसा नहीं होता है ना कि घर की लाइट जलाई और एससीआर कंडक्ट करना चालू हो जाए, तो वैसा नहीं होता। बट यहां पे क्या होता है कि एक पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसी की लाइट आप इंसिडेंट कर रहे हो, तो बेटा ये जो है डिजायरेबल टेक्निक है, it is used in light activated SCR, light activated SCR, जिसको शॉर्ट में कहते हैं LASCR इन HVDC। जो पावर सिस्टम में हम HVDC पढ़ते हैं वहां पे इस तरह के SCR use हो सकते हैं, which are light activated SCR। हाँ बेटा, वहां पे आपको विंडो देना पड़ेगा निखिल, जैसे फोटो डायोड के अंदर एक विंडो दिया होता है जिसके थ्रू लाइट डिवाइस तक पहुंच सकती है, सेम वे में लाइट एक्टिवेटेड SCR में हमें एक विंडो देना पड़ेगा through which the light can cross and fall on to the SCR। ठीक है, this is a desirable method. तो बेटा देखो ओवरऑल दो मेथड डिजायरेबल हैं, एक gate करंट और एक light triggering. Thermal triggering, forward voltage triggering और high dV by dt triggering. These three methods are not at all desirable. ठीक है, चलो SCR triggering circuit. अब कोई ये पूछ रहा है कि सर इसका और क्या एडवांटेज है। यहां पे ना single source of light can trigger multiple SCR, ये फायदा होता है। सिंगल सोर्स ऑफ लाइट, अगर दो SCR आपको किसी सर्किट में एक साथ ऑन करने हैं तो single source of light can trigger multiple SCR। तो ये इसका फायदा इस मेथड का।
ठीक है, और ज्यादातर तो gate triggering वाले ही यूज होते हैं। चलो अब आते हैं triggering सर्किट पे। Just let me have water. Pranav कह रहे हैं सर इंटेंसिटी ऑफ लाइट का कोई इफेक्ट? बिल्कुल बेटा, जितनी ज्यादा इंटेंसिटी होगी उतने ज्यादा चार्जेस जनरेट होंगे। तो एक फ्रीक्वेंसी और इंटेंसिटी दो चीजें कंट्रोल करते हैं हम लोग। हाँ, आइसोलेशन भी, ये भी बात सही है, आइसोलेशन भी है भाई triggering सर्किट में, क्योंकि डायरेक्टली कनेक्ट थोड़ी कर रहे हो, दूर से लाइट फेंक रहे हो। बहुत बढ़िया। अब देखो triggering सर्किट का काम क्या होता है। triggering सर्किट का काम है gate और कैथोड टर्मिनल के बीच में वोल्टेज अप्लाई करना, या ये कह दो gate को कुछ करंट देना, gate को एक पल्स देना, जिससे कि हमारा एससीआर ट्रिगर हो पाए। तो triggering सर्किट का काम क्या होता है? Applying a pulse at gate terminal, at gate terminal to trigger the SCR। ठीक है, टू ट्रिगर SCR। अब इसके अंदर पहला सर्किट आता है रेजिस्टेंस Firing Circuit. तो बेटा देखो यहां पे जो है ना, ये जो सर्किट है ये आपका Firing Circuits है। ये क्या है आपका Firing Circuits है बच्चे। बाकी का सर्किट मेन सर्किट है, यानी बाकी सर्किट तो काम करेगा, एक्चुअली जो लोड को सप्लाई करेगा, एक्चुअली जो सर्किट काम का है वो है सप्लाई, लोड और एससीआर। और ये जितने कंपोनेंट लगे हैं they are all there just to trigger the SCR। तो यहां पे अगर आप देखो triggering के लिए ज्यादातर आपने रेजिस्टेंसेस का यूज किया है, and that is why they are said to be the resistance firing circuit. अब देखो ये जो triggering सर्किट वाला टॉपिक है ये पहले gate के अंदर नहीं हुआ करता था, लेकिन लास्ट ईयर से gate के सिलेबस में जब से चेंज हुआ है तो this topic has been included in GATE. अब देखो बच्चों यहां पे क्या क्या काम है अलग अलग चीजों का। सबसे पहली बात R1 है बेटा करंट लिमिटिंग रेजिस्टर। देखो क्या होता है, एससीआर में जो gate करंट जा रहा है उसकी लिमिट होती है।
gate करंट की ना लिमिट होती है हमेशा एक मिनिमम से मैक्सिमम के बीच, जितना SCR को सप्लाई कर सकते हो। यानी जब कोई मैन्युफैक्चरर SCR बनाएगा तो वो आपको बताएगा बेटा कि इतना इतना करंट आप ले सकते हो, इससे ना ज्यादा ना कम। ये होता है मिनिमम और मैक्सिमम लिमिट बताता है, ठीक है। अब बेटा यहां पे ये R1 का रोल कैसे आता है, देखो मैं ये कहता हूं, अगर हम ये मान लें कि I current आया और I इधर चला गया, सपोज ऐसा मान लो, if we ignore, एक एक कंपोनेंट का मतलब समझा रहा हूं, if we ignore current through R, ठीक है, करंट थ्रू are, हम ये मान लें R1 से आने वाला सारा करंट SCR में जा रहा है, तो हम कह सकते हैं I is Vm sin omega t over R1 plus R2। अब R2 तो वेरिएबल है, R2 तो वेरिएबल है भाई, तो मैं कहता हूं वर्स्ट केस, वर्स्ट केस का मतलब मैक्सिमम करंट, उसके लिए R2 को 0 ले लो, तो मैं कहता हूं मैक्सिमम करंट इतना आ सकता है। Now this should definitely be less than IG max, यानी जो मैन्युफैक्चरर ने आपको स्पेसिफिकेशन दी थी उससे कम करंट आना चाहिए in the worst case, otherwise SCR damage हो सकता है, SCR damage हो सकता है। ठीक है, बात समझ में आया कि भैया जो मैक्सिमम करंट है, जो मैक्सिमम करंट है वो SCR की लिमिट से कम रहना चाहिए, तभी आपका SCR safe है। अब सर इसके बाद R2 का क्या रोल है बेटा? R2 is variable to vary firing angle. अब सर ये क्या नई बला है फायरिंग एंगल? देखो ये भी मैं समझाता हूं, अभी इस पे आता हूं, फायरिंग एंगल अभी अच्छे से समझाता हूं, ठीक है, थोड़ा सा रुकना, बात करेंगे उस पे। अब इसके बाद देखो क्या होता है, R is voltage limiting resistor, ये डिसाइड करता है कि कितनी वोल्टेज gate और कैथोड के बीच में आएगी। ठीक है, जैसे अब यहां पे ऐसा मानो, if we ignore Gate current of SCR। अभी के लिए अगर आप gate करंट ऑफ SCR को इग्नोर कर दें मेरे भाई, ठीक है, तो क्या होगा, अगर आप यहां का करंट इग्नोर करते हो बंधु, तो ये सारे सीरीज में आ जाएंगे, ये सारे किस में आ जाएंगे, सीरीज में आ जाएंगे। तो अगर मैं आपसे कहूं gate वोल्टेज कितनी होगी, तो सीरीज में आप वोल्टेज डिवीजन लगाओगे सबसे पहले Vm sin omega t into R by R1 plus R2 plus R, ये आपने लगाया। अब इस फैक्टर को मैंने बोल दिया VGM sin omega t, where VGM is actually Vm into R by R1 plus R2 plus R, ये हो गया। तो अब कितना वोल्टेज gate कैथोड पे आएगा, कितना वोल्टेज gate कैथोड पे आएगा, वो कौन कंट्रोल कर रहा है, ये रेजिस्टेंस R। अगर R ज्यादा हुआ तो ज्यादा वोल्टेज आएगा, R अगर कम हुआ तो कम वोल्टेज आएगा, ठीक है। Source load and firing circuit, बिल्कुल सही बात है फैजल, जब आपका सर्किट या SCR of है तब सोर्स लोड और फायरिंग सर्किट क्लोज लूप पूरा करेगा। अब इसके बाद डायोड का क्या रोल है, डायोड का क्या रोल है? Diode prevents reverse flow of gate current. वो gate करंट को एक ही दिशा में चलाता है, उल्टा जाने से प्रतिबंधित कर देता है या रोक देता है, ठीक है, ये उल्टा जाने से रोकता है करंट को। तो एक बार फिर से गो थ्रू कर लेते हैं फटाफट। R1 का काम था करंट को लिमिट करना। मैंने बोला अगर आप ये मान लो अभी R में कोई करंट नहीं जा रहा, सारा करंट ऐसे सीधे gate में जा रहा है, सारा करंट gate में जा रहा है, तो कितना करंट आया, voltage by R1 plus R2, ठीक है, voltage by R1 plus R2। इसकी मैक्सिमम वैल्यू कितनी हुई, इसकी मैक्सिमम वैल्यू में मैंने R2 को जीरो कर दिया वर्स्ट केस के लिए, मैक्सिमम करंट के लिए R2 variable है ना तो जीरो ले लिया, R2 variable है जीरो ले लिया, तो मैक्सिमम करंट आया Vm by R1। यानी कि वर्स्ट केस में हम ये कह सकते हैं मैक्सिमम करंट जो gate में जाएगा that will be Vm by R1।
बट ये thyristor की रेटिंग से कम होना चाहिए, यानी इवन वर्स्ट केस में आप रेटिंग को एक्सीड नहीं करोगे, रेटिंग को एक्सीड कर दिया तो SCR के लिए हानिकारक हो सकता है। इसीलिए मैंने बोला ये जो करंट आ रहा है ये SCR की मैक्सिमम वैल्यू से छोटा होगा। फिर मैंने आपको R2 का बताया, भाई R2 very करके ही फायरिंग एंगल वेरी होगा। R का बताया मैंने, अगर वोल्टेज डिवीजन से वोल्टेज निकालें then this is the maximum voltage across the gate cathode, है ना, maximum voltage across gate cathode. Diode क्या करता है? डायोड अलाउ करता है करंट सिर्फ एक ही डायरेक्शन में, that is downward, उल्टा जाने नहीं देगा। अब बच्चों यहां पे बात यह आती है, सर ये फायरिंग एंगल चीज क्या है, एक बार ये समझाओ। देखो इसको हम बोलते हैं फायरिंग एंगल डीले, ये अभी समझ लो, अगले चैप्टर में बहुत काम आने वाला है। Firing angle delay, firing angle delay का मतलब क्या होता है? Angular delay after the instant, after the instant of forward biasing, after the instant of forward biasing, ठीक है, angular delay after the instant of forward biasing at which gate pulse is applied to SCR। देखो क्या होता है, आप ये जानते हो SCR को सिर्फ फॉरवर्ड बायस कर देने से वो कंडक्ट नहीं करेगा, सही बात है, SCR चला जाएगा फॉरवर्ड ब्लॉकिंग मोड के अंदर। लेकिन अगर SCR को आप कंडक्ट कराना चाहते हो then you have to apply the gate current, आपको gate करंट देना पड़ेगा। तो अब डीले कितना है, डीले का मतलब क्या हुआ, एक बार SCR forward bias हुआ उसके कितने देर बाद आप उसे gate पल्स दे रहे हो, बिना gate पल्स के वो चालू होने से रहा, तो कितनी देर बाद आप gate पल्स लगाओगे, that is called as the firing angle delay. और यहां पे हम दिखाते हैं as an angle alpha, as an angle alpha, ठीक है। हाँ तो बेटा जरूरी नहीं है ना हर सर्किट में आइसोलेटेड रहे शिवराज, इसमें नहीं है, रेजिस्टेंस triggering में नहीं है आइसोलेशन, सिंपल है। तो बेटा यहां पे एंगल अल्फा माने एंगल की टर्म में ले रहे हो, टाइम की टर्म में नहीं, omega t that is angle. तो फॉरवर्ड बायसिंग मान लो 0 डिग्री पे आई, 0 डिग्री के कितनी देर बाद आपने gate पे करंट अप्लाई किया, that is firing angle delay. जब तक नहीं करोगे SCR इंतजार करता रहेगा कि भाई gate पल्स आएगी तो चलेंगे। अब यहां पे हम ये बोलते हैं बेटा SCR gets triggered, SCR trigger होता है आपका when VG exceeds VG exceeds a threshold value VGT। तो हम कहते हैं जब आपका gate का वोल्टेज VGT से ऊपर निकल जाए तब आपका SCR on हो जाता है। तो आप यहां पे लिखते हैं VGM sin omega t greater than VGT, यानी omega t greater than sine inverse VGT by VGM। अब ये जो VGM है बेटा ये कितना है, ये है VM into R, अभी लिखवाया था ना, over R1 plus R2 plus R। अब यहां पे मेरे बच्चे R2 variable था, तो जैसे जैसे R2 बढ़ाओगे VGM कम होगा, जैसे जैसे आप R2 बढ़ाओगे वैसे वैसे VGM कम होगा, ठीक है। अब यहां पे क्या होगा, अब देखो यार यहां पे क्या होगा मेरे बच्चों, आपने ना पहले ये वाली वेवफॉर्म लगाई, ये हमारा मैक्सिमम वाला था VM, ठीक है। अब बेटा सबसे पहले मैं यहां पे एक थ्रेशोल्ड ड्रॉ कर देता हूं, ये मान लो this is the threshold, ठीक है, VGT। अब आप क्या कहोगे, जब ये gate की वोल्टेज, जब ये gate की वोल्टेज आपकी थ्रेशोल्ड को एक्सीड करेगी, जब ये gate की वोल्टेज थ्रेशोल्ड को एक्सीड करेगी, ठीक है, then in that case SCR will get triggered. अब बेटा देखो, सबसे पहले आप R2 को 0 मानो, R2 को 0 मानोगे तो कोई ग्राफ आएगा आपके पास, इससे तो ऑब्वियसली कम ही आएगा, लेकिन ये लो, ये मैंने ग्राफ बनाया when R2 is 0, ठीक है। आप कहोगे सर VM के बराबर क्यों नहीं आया? बेटा रख के देख लो ना, R2 को 0 रखा तो भी आपका क्या हुआ, VM R by R1 plus R, VM से तो छोटा ही हुआ। अब बच्चों जिस एंगल पे देखते चलो बच्चों, बीच में बोलना नहीं है, देखते चलना है, जिस एंगल पे ये एक्सीड किया, ये हो गया अल्फा 1। ये होता है फायरिंग एंगल, जहां ये थ्रेशोल्ड वोल्टेज को एक्सीड कर जाए। अच्छा जी, ऐसे ही देखो एक और केस बनाता हूं, और मैंने अब R2 को बढ़ा दिया तो ये वैल्यू गिर गई, R2 non zero, ये वैल्यू गिर गई, ये वैल्यू गिर गई, तो ये नया अल्फा आ गया भाई, बहुत ही बढ़िया। ये हो गया अल्फा 2। आप एक और वैल्यू ले लो बच्चे, एक और वैल्यू ले लो। अगर मान लो आपने ऐसा लिया कि इसे टच करके जा रहा है, in such a case this will be the value of alpha, ये हो गया अल्फा 3। अब अगर आप R2 इससे बड़ा लोगे, ये R2 dash है which is greater than R2, अगर इससे भी बड़ा लोगे मेरे भाई तो फिर इंटरसेक्शन आएगा ही नहीं। जैसे ले लो R2 double dash greater than R2 dash greater than R2, तो इस केस के अंदर नो triggering, ट्रिगर ही नहीं हो पाएगा भाई। तो यहां पे आप देख सकते हो मैक्सिमम इंटरसेक्शन 90 डिग्री पे जा सकता है, तो यहां maximum firing angle is 90 degree. 90 degree से आगे आप triggering नहीं कर पाओगे। अल्फा में जंक्शन J2 को फॉरवर्ड बायस होगा तब ट्रिगर करेंगे। बेटा ट्रिगर करने का मतलब है आज की gate में करंट देना। जब तक gate में करंट नहीं दोगे, जब तक J2 अपने आप कहां से फॉरवर्ड बायस हो जाएगा। आप ये सोचो SCR पहले फॉरवर्ड ब्लॉकिंग में है, यानी J1 J3 forward है और J2 आपका रिवर्स है। अब आप gate करंट की बात कर रहे हो, तो आप gate करंट कब दोगे तब जाके J2 forward होगा, और वही एंगल है alpha. Alpha is the angle at which we will apply the gate current, या at which J2 becomes forward bias and the device starts to conduct. ठीक है, तो फॉरवर्ड ब्लॉकिंग से फॉरवर्ड कंडक्शन कितने एंगल पे जा रहा है, that is the angle alpha. और फॉरवर्ड ब्लॉकिंग से फॉरवर्ड कंडक्शन जाने के लिए gate करंट की जरूरत पड़ेगी, या ये कह दो J2 को फॉरवर्ड करने की जरूरत पड़ेगी, वही करने के लिए फायरिंग सर्किट लगाया जा रहा है। हाँ, अल्फा 3 मैक्सिमम है जो कि है 90 डिग्री। 90 के आगे इंटरसेक्शन आएगा ही नहीं ना बेटा। आप R2 को अगर और बढ़ा लोगे तो भी कोई फर्क नहीं पड़ना। और यहां पे आप ऐसा भी कह सकते हो कि as R2 increases alpha increases. ठीक है भाई, चल अब अगला आता है आरसी फायरिंग सर्किट। तो पहले इसका लॉजिक समझो, दूसरे सर्किट की जरूरत क्या पड़ी। दूसरे सर्किट की बेटा जरूरत यह पड़ी कि जब रेजिस्टेंस फायरिंग सर्किट को देखा तो it can not apply a firing angle more than 90 degree, 90 के आगे जा नहीं सकता। उस कारणवश हम आए दूसरे सर्किट पे। तो हम क्या कहते हैं, limitation of resistance firing, limitation of resistance firing is that alpha cannot be greater than 90 degree. Alpha cannot be greater than 90 degree. अब देखो बेटा, यहां पे अगर आप देखो बाहर का सर्किट तो सेम है, बाहर का सर्किट तो सेम है। बेटा एक चीज बताओ, आप बाइक खरीदने जाते हो, आप ये देखते हो बाइक कितनी मैक्सिमम स्पीड पे चलेगी, देखते हो ना? आपसे घर वाले ये तो कहते नहीं ऐसी बाइक ले लो जो 60 तक भी चल जाए तो बहुत है, तुम्हें 80 पे चलाने की जरूरत क्या पड़ेगी, तुम्हें 100 पे चलाने की जरूरत क्या पड़ेगी। तो ऐसे ही बेटा जब मैं फायरिंग सर्किट बना रहा हूं, I want a firing circuit which can deliver the firing angle from 0 to 180, सारे एंगल कवर होने चाहिए, ठीक है। लेकिन अगर ऐसा कोई नहीं कर पा रहा तो वो फायरिंग सर्किट मेरे को तो पैसे तो लगे, खर्चा तो हुआ, बनाया भी, मेहनत भी लगी, लेकिन फायदा नहीं हुआ ना। और 90 के आगे किस सर्किट में क्या बिहेवियर होता है ये आगे समझोगे, अभी कैसे समझ लोगे। अब देखो बेटा यहां पे क्या होता है, यहां पे मैं आपको बताऊं, सबसे पहले आर का रोल क्या है। आर जो है ना, are is variable. ये वेरिएबल क्या करता है, it changes the time constant of circuit, the time constant of circuit, time constant RC है ना, तो अगर टाइम कांस्टेंट बदलेगा तो rate of charging of capacitor, rate of charging of capacitor varies. अब बेटा चार्जिंग कैपेसिटर का जो रेट अगर वेरी होगा तो then the angle और time at which, the angle और time at which At which VG exceeds VGT will vary. समझ गए? समझ गए कि नहीं समझ गए? जल्दी से बोलो बेटा। यहां पे जो कैपेसिटर की वोल्टेज है, ठीक है, ये जो कैपेसिटर की वोल्टेज है यही तो gate पे अप्लाई होने वाली है, और फायरिंग एंगल कंट्रोल करते वक्त मैं यही तो कंट्रोल करना चाहता हूं कि कब ये थ्रेशोल्ड को क्रॉस करेगी। देखो यहां पे हम यही तो कंट्रोल कर रहे थे कि ये थ्रेशोल्ड को कब क्रॉस कर रही है। तो बेसिकली यहां पे मैं रेट ऑफ चार्जिंग को कंट्रोल करके ये वेरी करा रहा हूं कि कब कैपेसिटर की वोल्टेज थ्रेशोल्ड के ऊपर जाएगी, ताकि मैं ये कंट्रोल कर पाऊं कि मेरा thyristor कब ऑन होगा। ये मेरे हाथ में होना चाहिए, ठीक है। अब यहां देखो D1 का रोल वही है। D1 का रोल क्या है? D1 prevents flow of reverse current. चलो जी, ये भी बहुत बढ़िया बात है। और सर D2 का क्या रोल है? बेटा D2 का रोल कुछ ऐसा है कि D2 helps in discharging of capacitor. D2 helps in discharging of capacitor. Capacitor discharge होगा ना तो D2 से करंट फ्लो होते हुए SCR में चला जाएगा। ऐसे देखो C से जाके D2 से SCR से ये पूरा डिस्चार्ज हो जाएगा, ये आपका पूरा डिस्चार्ज हो जाएगा। अब ये सर्किट काम कैसे करेगा देखना जरा, ठीक है। ये सर्किट काम कैसे करेगा, ये हो गया हमारा सप्लाई, ठीक है। अब इसके बाद ये हो गया मेरा capacitor voltage, and after this I will have SCR voltage, ठीक है। तो देखो ये हो गया सप्लाई। तो पहले सप्लाई मैं बना लेता हूं बेटा साइनोसोइडल सप्लाई मैं बना लेता हूं साइनोसोइडल, ठीक है। ये मेरी सप्लाई हो गई। अब इसके अकॉर्डिंगली नीचे मार्क कर लिया जाए एक्सिस को, अब देखो क्या होता है, कैपेसिटर पे कुछ इनिशियल वोल्टेज होती है, ठीक है, कैपेसिटर पे कुछ एक इनिशियल वोल्टेज आपकी होती है और वो इनिशियल वोल्टेज के बाद कैपेसिटर चार्ज होना स्टार्ट करता है, ठीक है। नहीं बेटा, एनोड करंट लैचिंग करंट के ऊपर जाने की बात ही नहीं हो रही सास्वत। एनोड करंट लैचिंग करंट के ऊपर तब जाएगा जब आप पहले gate करंट अप्लाई कर दोगे। अभी तो मैं बात कर रहा हूं gate करंट देने की। gate करंट दोगे फिर उसे उतनी देर तक मेंटेन रखोगे जब तक एनोड करंट लैचिंग के ऊपर ना चला जाए। समझो ना बात को। आपके पास जैसे gate करंट आया, अब उसके बाद एनोड करंट बढ़ना स्टार्ट होगा, बढ़ते बढ़ते फिर वो लैचिंग करंट को क्रॉस करेगा, तब जाके आपका SCR on होगा, ठीक है। अब देखो बेटा यहां पे क्या होगा, समझना बात को, ठीक है। बेटा वानी, आप ये टेलीग्राम पे पूछ लेना, और वैसे अगर आपने फॉर्म फिल किया है तो आपको मेल आ गया होगा, एक बार अपना मेल आईडी चेक करना। अब देखो बच्चों, जब ये SCR बंद रहा होगा, जब ये ध्यान से सुनना, जब ये SCR बंद रहा होगा तो ये D2 के through capacitor initially negative charge हो गया होगा। क्यों हो गया होगा नेगेटिव चार्ज? ये सर नेगेटिव चार्ज इसलिए हो गया होगा क्योंकि जब नेगेटिव साइकिल आएगी तो D2 forward bias हो जाएगा। तो हम क्या बोलते हैं, देखो मैं लिखता चलता हूं, when SCR is off, when SCR is off, capacitor charges to a negative voltage through D2 during <clears throat> negative half cycle, during, ये समझ में आया? कैपेसिटर एक नेगेटिव वोल्टेज तक चार्ज हो जाएगा। ये बात समझ में आ रही है? जब SCR बंद होगा भाई तो नेगेटिव साइकिल में ये डायोड ऑन हो जाएगा, और अगर ये डायोड ऑन हो गया तो ऑब्वियसली आपका SCR, sorry capacitor will charge to a negative voltage.
Will charge to a negative voltage. इसीलिए बेटा कैपेसिटर का जो ग्राफ है that will start from a negative value. अब जब पॉजिटिव साइकिल आई, पॉजिटिव साइकिल में बेटा ये डायोड हुआ बंद और कैपेसिटर पॉजिटिव की तरफ चार्ज होना स्टार्ट होगा थ्रू the resistor. तो मैं क्या बोलता हूं, during positive cycle capacitor charges towards positive voltage, towards positive voltage through R. Positive voltage की तरफ चार्ज होना शुरू होता है आर की मदद से। और बेटा मैं एक चीज जानता हूं कि as soon as VC exceeds VGT plus diode voltage. Sir ये डायोड वोल्टेज क्यों बोला? इसके कारण है ना। अगर कैपेसिटर की वोल्टेज की बात करें तो capacitor voltage gate threshold plus diode इसके टोटल से ज्यादा जानी चाहिए, then only then SCR turns on. बात यहां तक समझ आई? जल्दी से बताओ, ये तीन पॉइंट क्लियर हुए या नहीं? ठीक है। अब अगर आप मुझसे पूछो कि सर कैपेसिटर कहां तक चार्ज है, तो ऐसा बिल्कुल भी मत सोचना कि कैपेसिटर माइनस वीएम तक चार्ज है। क्यों नहीं होगा सर माइनस वीएम तक चार्ज? सर ऐसे कैसे बोल रहे हो? बेटा देखो, ड्यूरिंग नेगेटिव हाफ साइकिल भी तो डायोड का ड्रॉप बनेगा ना बीच में। अगर बीच में यहां डायोड का ड्रॉप आएगा मेरे बच्चों, तो ये कैपेसिटर कभी भी वीएम तक चार्ज नहीं हो पाएगा। समझ रहे हो? नेगेटिव हाफ साइकिल में इसने तो माइनस वीएम तक दिया वोल्टेज, लेकिन यहां जो ड्रॉप आया that does not let it charge up to minus Vm, that does not let it charge up to minus Vm. तो कैपेसिटर का कुछ इनिशियल वोल्टेज होगा which is not minus Vm. अब देखो मैं ना एक थ्रेशोल्ड प्लस डायोड वोल्टेज बना देता हूं। लो भाई, ये मैंने बना दिया, ठीक है। ये हो गया VGT plus VD। अब मेरे बच्चे कैपेसिटर चार्ज होना स्टार्ट होगा। अब कैपेसिटर जैसे ही इसे टच करेगा तुरंत क्या होगा, तुरंत आपका जो SCR है वो ट्रिगर हो जाएगा भाई। SCR यहां पे ट्रिगर हो जाएगा।
तो आपका जो SCR है ना वो देखो मैक्सिमम के बाद ट्रिगर हुआ मैक्सिमम के बाद, यहां पे आके SCR trigger हुआ, ठीक है। और ये 90 डिग्री था तो यहां अल्फा आ गया ना 90 के ऊपर, समझ में आया? अल्फा आ गया 90 के ऊपर। सर SCR तो नेगेटिव हाफ में ऑन होगा। बेटा नेगेटिव हाफ में क्यों ऑन होगा मुझे ये बता दे मेरे लाला, नेगेटिव हाफ में काहे ऑन कर रहा है इसे? पॉजिटिव हाफ में ही तो ऑन होगा भैया, फॉरवर्ड बायसिंग में, रिवर्स बायसिंग में कभी ऑन होते सुना है SCR? गजब बात करते हो। नहीं बेटा, माइनस VM variable resistor से नहीं जाएगा, क्योंकि नेगेटिव हाफ साइकिल में डायोड ऑन हो जाएगा तो ये रेजिस्टेंस हो गया एक तरह से शॉर्ट, तो करंट डायोड और कैपेसिटर के थ्रू फ्लो करेगा, ठीक है। ये बात समझ में आई? यहां अल्फा 90 डिग्री के ऊपर मिल गया भाई। Did you guys understand this और नॉट? जल्दी से बताओ बेटा, ये बात समझ में आई? अब यहां पे आपका कैपेसिटर डिस्चार्ज हो जाएगा, नेगेटिव साइकिल में फिर से चार्ज होना स्टार्ट हो जाएगा, है ना। यहां पे आपका कैपेसिटर डिस्चार्ज होगा और नेगेटिव में फिर से चार्ज होना स्टार्ट हो जाएगा नेगेटिव साइकिल की तरफ। चलो जी, अब यहां पे बेटा अगर हम बोलें कि VS जो है ना किससे बड़ा होना चाहिए? VS IR plus VC से बड़ा होना चाहिए। VS must be greater than IR plus VC, क्योंकि बीच में लोड का भी वोल्टेज है ना, बीच में लोड का भी तो वोल्टेज है V0, तो VS must be greater than IR plus VC। अब ये I basically है क्या? ये है gate current IGR plus VC। तो मैं कहता हूं VS must be greater than VC। कहां पे जा रहा है बेटा triggering के टाइम पे? ये जा रहा है VGT plus VD at time of triggering, at time of triggering. अगर ऐसा हो रहा है तो R के ऊपर एक लिमिट आ गई ना, लेस देन इक्वल टू कह दो। तो ये बेटा आर की मैक्सिमम लिमिट हो गई, ये आर की क्या हो गई, मैक्सिमम लिमिट। बेटा ड्यूरिंग पॉजिटिव साइकिल एक बार ये SCR on हो जाएगा ना, तो चलो यहां पे मैं एक बार एक काम करता हूं, आपको ये चीज मॉडिफाई करा के लिखा देता हूं। D2 charges capacitor during negative cycle, और जब जैसे ही SCR trigger होगा, SCR के ट्रिगर होते ही करंट ऐसे फ्लो करेगा। जब SCR trigger होगा ना तो ये कैपेसिटर SCR के थ्रू डिस्चार्ज होगा और यहीं से इसे gate करंट मिल जाएगा। ठीक है, यहीं से इसे gate करंट मिल जाएगा। ये बात क्लियर हुआ? एक बार नेगेटिव हाफ में कैपेसिटर का फंक्शन बता दो। बेटा नेगेटिव हाफ में कैपेसिटर डिस्चार्ज थोड़ी हुआ, नेगेटिव हाफ साइकिल में मेरे बच्चे क्या हुआ, ये वोल्टेज नेगेटिव थी तो ये डायोड ऑन हो गया, तो क्या बचा सर्किट में, एक सोर्स, एक लोड, एक कैपेसिटर। तो कैपेसिटर धीरे धीरे सप्लाई वोल्टेज को फॉलो करेगा, लेकिन पूरी तरह से इसके अक्रॉस सप्लाई वोल्टेज नहीं आएगी क्योंकि इस डायोड में भी कुछ ना कुछ ड्रॉप बनेगा। तो मैंने यही तो बताया, नेगेटिव साइकिल की वजह से कैपेसिटर पे कुछ ना कुछ इनिशियल वोल्टेज रहती है। This is due to negative cycle. ठीक है, अब एक सिंपल सी बात है बेटा, जब आप रेजिस्टेंस को वेरी कराओगे तो कैपेसिटर का रेट ऑफ चार्जिंग वेरी करेगा। तो ये कब जाके थ्रेशोल्ड को क्रॉस करेगा, तब जाके आपका SCR trigger होगा। तो ये जो SCR की वोल्टेज है, यहां तक वोल्टेज कैसे बना दी हमने, ये बेटा फॉरवर्ड ब्लॉकिंग मोड दर्शा रहा है कि SCR के अक्रॉस वोल्टेज आती जा रही है लेकिन वो ऑन नहीं हो रहा। वो ऑन कब होगा, जब उसे gate पल्स मिलेगी, या ये कह दो कैपेसिटर की वोल्टेज जब थ्रेशोल्ड प्लस डायोड वोल्टेज से ज्यादा आएगी, तब SCR trigger होगा। इतने ये फॉरवर्ड ब्लॉकिंग मोड में कंटिन्यू करता रहेगा। ठीक है, चलो अब लास्ट triggering पे आते हैं, यूजेटी triggering. अब ये यूजेटी क्या चीज है बेटा? यूजेटी होता है यूनी जंक्शन ट्रांजिस्टर। क्या होता है? Uni junction transistor. इसका मतलब क्या होता है यूनी जंक्शन ट्रांजिस्टर का, कि इस ट्रांजिस्टर के अंदर आपका जंक्शन पीएन जंक्शन एक ही है। पीएन जंक्शन आपके पास बस एक ही है, यहां पे आपके पास दो पीएन जंक्शन अवेलेबल नहीं है।
क्या कह रहे हो, अल्फा 90 से बड़ा कैसे हुआ? बेटा देखो, अगर ये और स्लो चार्ज होता तो और आगे triggering आती 90 से भी, ठीक है। तो यहां 90 से आगे भी आ सकती है triggering और 90 के पीछे भी। 90 तो यही रहा, 90 तो यही रहा, ठीक है। तो ये जो आपकी triggering है ये 90 से आगे पीछे दोनों जगह आ सकती है। It just depends कि कैपेसिटर कितने रेट से चार्ज होगा, ठीक है। ये बात क्लियर हो गई। वानी बेटा मैंने बोला ना अपना मेल चेक करो, वीडियो बुक का लिंक आया होगा, उसका शेयरिंग परमिशन आया होगा, ये चीज आपको मिल गई होगी। प्लस यूजर्स के लिए यूट्यूब वीडियोस की वीडियो बुक बना के फायदा क्या है बताओ, उनके पास तो ऑलरेडी प्लस क्लासेस हैं। अब आ जाओ भाई, आगे भी बढ़ाने दोगे या नहीं बढ़ाने दोगे? चलो, यूनी जंक्शन ट्रांजिस्टर का बेटा मतलब होता है कि एक ही पीएन जंक्शन है डिवाइस के अंदर। तो यहां पे देखो एक डिप्लीशन लेयर क्रिएट हो जाएगी ऐसे, करेक्ट। तो यहां पे this transistor contains only one PN junction, only one PN junction, ठीक है। इसके अंदर मात्र सिर्फ एक पीएन जंक्शन एग्जिस्ट करता है। Just give me a minute. चलो, ये तोता मैना की जोड़ी को हमने भगा दिया है, ठीक है। अब आ जाओ। तो बेटा यहां पे सबसे पहली चीज आपको क्या समझनी है, स्ट्रक्चर। इसके अंदर तीन टर्मिनल होते हैं, जो P वाला जहां कनेक्टेड है that is called as emitter, ठीक है, और एक ऊपर बेस टर्मिनल और एक बेटा नीचे की तरफ बेस टर्मिनल। तो यहां पे हम क्या कहते हैं, it is a three terminal device, three terminal device, एक P emitter और N वाला B1 and B2, दो टर्मिनल बेस के हैं, दोनों N से जुड़े हुए हैं। अब देखो यहां पे बेटा क्या होगा, यहां पे देखो क्या होगा कि इसका जो सिंबल है it is more like a JFET, JFET जैसा ही इसका सिंबल है।
लेकिन यहां पे एरो ना टिल्टेड रहता है, यहां एरो टिल्टेड दिखाया जाता है, it is just like a JFET, तो ये ध्यान रखना। अब यहां पे मेरे बच्चों देखो क्या होता है, जब ये डिप्लीशन लेयर बना रहता है, जब ये डिप्लीशन, ध्यान से सुनना, जब ये डिप्लीशन लेयर बना रहता है तो यहां पे क्रॉस सेक्शन एरिया बहुत छोटा होता है, है ना, ये काफी स्मॉल होगा। अब आप जानते हो बेटा, जब सिंगल टाइप का सेमीकंडक्टर हो, करंट के रास्ते में जब सिर्फ या तो P पड़े या तो N पड़े, तो that is modelled as a resistance. तो यहां बेटा जब चार्जेस B2 से B1 जाना चाहते हैं या करंट B2 से B1 जाना चाहता है, then there is only N type of material, so it will act like a resistor. बात समझ में आ रही है? जैसे मॉस्फेट में था, मॉस्फेट में मैंने आपको दिखाया था सारा रास्ता N type था, इसीलिए मॉस्फेट को एक रेजिस्टेंस की तरह मॉडल किया। तो हम क्या कहते हैं, in off state due to depletion region, a small area is available for current to flow, जिस कारण से बच्चों क्या होता है, due to which resistance is high, resistance between B2 and B1 is high। ठीक है। दूसरा ये भी रीजन होता है यार कि यहां पे जो है ना ये लाइटली डोप्ड रीजन है, यहां पे ये लाइटली डोप्ड रीजन है, इस वजह से इसकी कंडक्टिविटी स्मॉल होती है। तो हम क्या बोलते हैं, base is lightly doped so the conductivity, so conductivity is small, conductivity is small and resistance is high.
ठीक है। अब बेटा यहां पे क्या होता है, यहां पे बेसिकली ध्यान से समझना, ये जो एमीटर है, ये जो एमीटर है बेटा, ये माइनॉरिटी कैरियर डिवाइस है, अभी इस पे बात करेंगे, रुक जाओ। यहां पे देखो, ये जो एमीटर है इसका काम सिर्फ और सिर्फ क्या है, इसका काम है यहां पे बेस 2 से बेस 1 तक जाने वाले करंट के रास्ते को कंट्रोल करना। ठीक है, बेस 2 से बेस 1 तक जो करंट जा रहा है उस रास्ते को कंट्रोल करता है एमीटर। तो करंट तो बेस के बीच में फ्लो करेगा, but that path will be controlled by the emitter. तो हम बोलते हैं current flows between B2 and B1 and the path of current flow is controlled by emitter, is controlled by emitter. पता है जेफेट के अंदर क्या होता है, मैं आपको बताता हूं। जेफेट के अंदर ना इसी टाइप के दो पी रीजन होते हैं, एक लेफ्ट एक राइट, दोनों से ये एमीटर कनेक्टेड होता है, समझना। एक पी रीजन लेफ्ट एक पी रीजन राइट, तो वहां दो जंक्शन बन गए ना पीएन के, एक लेफ्ट वाले के साथ और एक राइट वाले के साथ। अब जब दोनों की डिप्लीशन लेयर बनती है तो बीच का रास्ता ना के बराबर बचता है करंट फ्लो के लिए, ना के बराबर रास्ता होता है। तो वहां पे आपके दो पीएन जंक्शन होते हैं। यूजेटी में बस डिफरेंस इतना हुआ कि यहां दो पी रीजन लेने की जगह एक सिंगल पी रीजन लिया, जिसकी वजह से it becomes a uni junction transistor. समझ गए जेफेट में क्या डिफरेंस है? यहां पे एक और पी रीजन आएगा, बस ये फर्क है। अब बेटा देखो इसका मॉडल कैसे दिखाते हैं। ये रेजिस्टेंस दिखा दिया, ये भी एक रेजिस्टेंस दिखा दिया, और ये हमने एक डायोड दिखा दिया पीएन जंक्शन। तो मैं क्या बोल रहा हूं, since the path between B1 and B2 is only n-type semiconductor, is only n-type semiconductor, so we model It as resistance, we model it as resistance, ठीक है, इसको रेजिस्टेंस की तरह शो कर दिया। अब बेटा देखो, जब तक क्या होगा, अनटिल ये डायोड फॉरवर्ड बायस होगा, जब तक ये डायोड फॉरवर्ड बायस नहीं होगा, ये डिप्लीशन लेयर खत्म नहीं होगी, तब तक करंट जो फ्लो करेगा that will be negligible. तो हम क्या बोलते हैं, अनटिल, डिवाइस की वर्किंग समझा रहा हूं बढ़िया से, until emitter diode gets forward biased, the cross section area of current flow is very low, and hence resistance is high, so almost negligible current flows through device. अब बेटा बात यह आती है कि चलो सर ये तो समझ आ गया, जब तक डायोड ऑन नहीं होगा तब तक डिवाइस काम नहीं करेगी, लेकिन हमें यह पता करना है कि ये डायोड कब ऑन होगा, ये डायोड कब ऑन होगा। देवाशीष बेटा एक बार आप अपना मेल चेक कीजिए, जो जो बच्चा फॉर्म भर रहा है वीडियो बुक के लिए प्लीज अपना मेल चेक करो। मेल पे ही आपको ऑटोमेटिक एक मेल जनरेटेड आएगा that you have gotten the access to the video book, ठीक है, ऑटोमेटिक जनरेटेड मेल आएगा, ठीक है। अब देखो मेरे बच्चों, बात है यहां पे एमीटर को कितना वोल्टेज चाहिए। पहले मैं पोटेंशियल डिवीजन से ना यहां का वोल्टेज निकालता हूं, V मैं बोलता हूं। V क्या होगा बेटा, अगर टोटल वोल्टेज VBB है into RB1 by RB1 plus RB2, this will become eta VBB, eta VBB। तो ये V मिल गया। और बेटा यहां पे ये डायोड का जो वोल्टेज है ये भी तो होगा 0.7 या 1 वोल्ट जो भी होगा। तो हम यहां पे क्या कह सकते हैं, VE must exceed, VE must exceed eta VBB plus VD, eta VBB plus VD for diode to turn on, ठीक है, इतना बढ़ना चाहिए, ये इतना बढ़ना चाहिए। तो इस वोल्टेज को, ये जो ईटा VBB plus VD है, इसे कहते हैं पीक वोल्टेज। क्या बोलते हैं? Peak voltage. तो हम कहते हैं जब एमीटर की वोल्टेज पीक से ज्यादा होगी, in such a scenario the UJT will turn on. ठीक है, UJT will turn on. अब यहां ईटा क्या है सर? सर ईटा बताओ बेटा। हाँ तो देखो यहां पे ईटा क्या है, RB1 by RB1 plus RB2, इसे कहते हैं इंट्रिंसिक स्टैंड ऑफ रेशियो। क्या कहते हैं? इंट्रिंसिक स्टैंड ऑफ रेशियो, ठीक है ना। तो ये जो आया है emitter voltage greater than eta VBB plus VD, ये होता है VP यानी पीक वोल्टेज। क्या होता है ये? Peak voltage. अब देखो क्या होगा बच्चों, जैसे ही as soon as VE exceeds VP, charges flow from emitter to base, from emitter to base, and due to conductivity modulation, due to conductivity modulation, RB1 reduces, RB1 reduces. RB1 अगर रिड्यूस हुआ मेरे भाई तो ईटा डिक्रीज होगा, तो emitter voltage which is eta VBB plus VD ये भी घटने लगेगी। ठीक है, ये भी घटने लगेगी। अब इसके बाद क्या होता है, ध्यान से देखना बेटा, जल्दी जल्दी समझते चलो, छोटा सा कंसेप्ट है कि यहां पे हमने सर्किट कैसा लगाया है। देखो ये P reason है, ये N है, ये B1 है, सॉरी B2 है, ये B1 है। अब बेटा यहां पे आपने ना एक रेजिस्टेंस ऐसे लगाया RE, और यहां पे एक वोल्टेज आपने लगाई VEE suppose.
ये है VE, और इन दोनों के बीच की वोल्टेज हम लेके चल रहे हैं VBB। अब देखो मैंने क्या बोला कि जब आपका ये एमीटर रीजन से होल्स आने स्टार्ट हो जाएंगे, होल्स आने स्टार्ट हो जाएंगे, तो यहां पे क्या होगा बेटा, यहां होगा कंडक्टिविटी मॉड्यूलेशन, ठीक है। और कंडक्टिविटी मॉड्यूलेशन होने से RB1 घटेगा, RB1 आपका गिरने लगेगा। तो अब देखो इनिशियली बेटा क्या हुआ होगा, इनिशियली इस डिवाइस के अंदर, इनिशियली जो है ना इस डिवाइस के अंदर अगर ये emitter voltage versus emitter current की मैं बात करूं तो इनिशियली जब आपका कंडक्टिविटी मॉड्यूलेशन नहीं हुआ था, वोल्टेज बढ़ाते गए बढ़ाते गए, लेकिन करंट में कुछ खासा बदलाव नहीं आया, करंट बहुत कम फ्लो कर रहा था, ना के बराबर। अब जैसे ही बेटा आपने पीक वोल्टेज को टच किया, यहां तक यूजेटी बंद था आपका, आप वोल्टेज बढ़ाते जा रहे थे but current was not increasing, ठीक है। In off state even if we increase, even if we increase VE, current does not increase much, does not increase much, ठीक है। अब लेकिन बेटा जैसे ही आप VP पे आ गए, जैसे ही आपने VP को टच किया, तुरंत यहां पे यूजेटी ऑन हो गया, ठीक है। जब यूजेटी ऑन हुआ, once UJT is on, current flows from emitter, current flows from emitter, जिससे क्या हुआ, जिससे डिवाइस में चार्जेस घुसे, charges enter, charges enter, charges जब डिवाइस के अंदर घुसे तो conductivity modulation happens, Conductivity modulation happens, और उससे क्या हुआ, RB1 घटा, RB1 reduces, RB1 अगर रिड्यूस हुआ, ईटा रिड्यूस हुआ, तो eta VBB plus VD which is emitter voltage, ये भी कम हुआ। तो बेटा यूजेटी ऑन होने के बाद करंट तो बढ़ा लेकिन वोल्टेज घट गई, वोल्टेज घटने लगी, और इसे हम कहते हैं नेगेटिव रेजिस्टेंस रीजन। क्या कहते हैं? Negative resistance region. अब बेटा एक समय ऐसा आएगा कि जब आप इतने चार्ज कैरियर दे चुके हो कि भाई अब उससे ज्यादा नहीं दे सकते या उससे ज्यादा देने से कुछ खासा फर्क नहीं पड़ेगा। After a certain current, base region becomes saturated of charge carriers. मुझे बताओ ये पॉइंट समझ आ रहा है कि चार्ज कैरियर भयंकर ज्यादा हो चुके हैं, अब इससे ज्यादा चार्ज कैरियर नहीं बढ़ेंगे। Become saturated of charge carriers, तो resistance almost becomes constant. So with further increase of voltage, current increases slightly. अब रेजिस्टेंस तो कांस्टेंट हो गया तो V proportional to I हो जाएगा, V proportional to I हो जाएगा। ऐसे ये वाला जो रीजन होता है this is called as saturation. अब ये सैचुरेशन जिस पॉइंट पे आएगा इसे कहते हैं वैली। जैसे वो पीक था ना, ये होता है valley. VV is valley voltage, IV is valley current. जैसे पीक ऐसे ही वैली। और ये स्पेसिफाई करता है मैन्युफैक्चरर। कौन स्पेसिफाई करता है? मैन्युफैक्चरर, कि कितनी वोल्टेज पे जाके एक तरह से यूजेटी सैचुरेट होगा या कितने करंट पे जाके सैचुरेट होगा। अब इस स्पेसिफिकेशन को ध्यान में रखते हुए ये जो सर्किट में आपने रेजिस्टेंस लगाया है ना, इसको चूज किया जाता है। कंडीशन ये होती है VEE minus VP by IP, इससे बड़ा होना चाहिए एमीटर रेजिस्टेंस और इससे छोटा।
यही तो दो कंडीशन बनेंगी। यहां का वोल्टेज अगर वैली हुआ तो करंट भी आईवी होगा, यहां का वोल्टेज अगर पीक हुआ तो करंट आईपी होगा। तो ये दोनों के बीच में कहीं लाई करना चाहिए। These are the limits on RE। अब बेटा ये जो कैरेक्टरिस्टिक में नेगेटिव रेजिस्टेंस रीजन आया ना, इसी कारण से ये डिवाइस वर्क करती है एज ऑसिलेटर। ऑसिलेटर की तरह उन डिवाइसेस को चलाया जा सकता है जिनके अंदर नेगेटिव रेजिस्टेंस कैरेक्टरिस्टिक देखी जाए, और इसी कारण से यूजेटी फायरिंग सर्किट में UJT is used as a relaxation oscillator. UJT is used as a relaxation oscillator. ये सर्किट तो मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया, ये ग्राफ मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया बेटा, ठीक है। तो यहां पे देखो आपने आरसी ऑसिलेटर बनाया यूजिंग यूजेटी, और ये ऑसिलेटर की मदद से आप gate को पल्स देते हो, ठीक है। ये लेकिन मैं कल बताऊंगा ये सर्किट काम कैसे करता है। यूजेटी समझ आया ना, यूनी जंक्शन ट्रांजिस्टर का पूरा वर्किंग अच्छे से समझ आना चाहिए, और कल मैं आपको ये बताऊंगा इसकी मदद से triggering कैसे की जाती है, राइट। अब जल्दी से मेरे क्वेश्चंस का आंसर दे दो भाई, क्या होगा। First question, SCR can be turned on by applying anode voltage at a fast rate, applying large anode voltage, increasing SCR temperature to a large value, applying adequately large gate current with SCR forward bias. नहीं गमक, मैं एक बार और आज मेल करा दूंगा बेटा, I will ask them to mail you again, तो टीम आपको एक और बार मेल कर देगी, है ना। डी बिल्कुल सारे ही मेथड से triggering की जा सकती है। ये हुआ क्या, dV by dt triggering, forward voltage triggering, thermal triggering, और ये हुआ gate triggering. चलो अगला, turn on time of a SCR can be reduced by, बताओ भाई, turn on time of a SCR can be reduced by, जल्दी से बोलो, टर्न ऑन टाइम को कैसे कम करोगे? मैंने बताया था लास्ट लेक्चर में स्विचिंग कैरेक्टरिस्टिक में टर्न ऑन टाइम के तीन हिस्से बताए थे, delay time, rise time, yes A क्या होता है, if IG increases, delay time decreases, तो on time which is delay time plus rise time plus spread time, it decreases। ठीक है, बहुत ही बढ़िया। हाँ भाई, इलेक्ट्रिकल जंक्शन रिमूव हो गया, वो चैनल बंद हो चुका। चलो, for a pulse transformer the material use for its core and possible ratio from primary to secondary. बताओ पल्स ट्रांसफॉर्मर के लिए कैसा कोर यूज करोगे और टर्न रेशियो क्या लोगे, जल्दी से बोलो, what will be the answer.
Come on everyone, yes the answer will be C. Ferrite क्यों? हाई फ्रीक्वेंसी ट्रांसफॉर्मर में फेराइट कोर आता है, और क्यों आता है? क्योंकि as frequency increases eddy current losses increase, तो फेराइट के अंदर रेजिस्टिविटी हाई होती है, जिससे लो एडी करंट लॉसेस होते हैं, लो एडी करंट लॉसेस। ठीक है, चल अगला, Carrier frequency gate drive is used to turn on a thyristor to reduce. Carrier frequency माने हाई फ्रीक्वेंसी, ठीक है। कैरियर फ्रीक्वेंसी वो होती है जो कम्युनिकेशन में यूज होती है, मेगाहर्ट्ज में कैरियर वेव आता है ना मॉड्यूलेशन के अंदर, तो वही कह रहा है carrier frequency gate drive is used. क्या आएगा? डी। समझे, ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जाम के लिए। चलो लास्ट क्वेश्चन आज का भाई, the capacitance of a reverse bias junction is 20 picofarad, current charging current is 4 milliampere, what is the limiting value of dV by dt? Limiting value of dV by dt यानी मैक्सिमम dV by dt कितना ले सकते हैं। आपको ये ध्यान रखना है मैक्सिमम क्यों आ रहा है, उसके ऊपर अगर चले गए तो SCR on हो जाएगा। तो dV by dt पे एक मैक्सिमम लिमिट होती है जिससे ज्यादा रेट ऑफ चेंज नहीं लेना चाहिए, अदरवाइज आपका SCR on हो सकता है। तो क्या लिखोगे? IC dV by dt 4 milli ampere is CJ, sorry 20 picofarad into dV by dt। तो dV by dt कितना हो गया? 400 बाय 20 यानी 20, 4000 कर लो, 200 और वोल्ट पर माइक्रो सेकेंड। तो आंसर will be C, है ना, सिंपल है। और बेटा ये लेटेस्ट बैच है जो फाइनल बैच है जो कि डिटेल में कराया जा रहा है। इसके बाद जितने भी बैचेस आएंगे they will be fast track, उसमें इतना डिटेल में सिलेबस नहीं होगा। और मैं बता चुका हूं जुलाई 14 से मैं प्लस पे लेके आ रहा हूं इलेक्ट्रिकल मशीन, ठीक है। तो इलेक्ट्रिकल मशीन अगर मुझसे लाइव पढ़ना है तो जल्दी से अनअकैडमी आ जाओ।
और बेटा Unacademy पे हम लोग बहुत ही जल्द ऐड करने वाले हैं डिजिटल नोट्स, और प्राइसिंग भी बढ़ने वाली है, तो प्राइसिंग बढ़ने से पहले जल्दी से ज्वाइन कर लो। और डिजिटल नोट्स में आपको हर सब्जेक्ट का कॉम्प्रिहेंसिव कंटेंट मिलेगा जिसको आप रीड कर सकते हो after the lecture to enhance your subject knowledge. Ankit ESE code से बेटा आपकी 1 ईयर फीस होगी 27,225, 18 months 34,650, 2 years 39,600। 2 years के लिए जाना ताकि पर मंथ फीस मिनिमम रहे। Iconic for 1 year 45,225, 2 year 66,600। 2 years के लिए जाओ so that per month fees is minimum. ये मेरा Unacademy प्रोफाइल है, मुझसे चैट कर सकते हो यहाँ पे। और ये है मेरा टेलीग्राम चैनल जहां आपको मैं PDF provide करता हूं लेक्चर्स की। सो thank you everyone. अब कल मिलेंगे बेटा सेम टाइम सेम प्लेस और SCR के डिस्कशन को आगे बढ़ाएंगे। Thank you.